ऑलराइट, तो आपका कहना है कि आपके बाइक में स्टार्टिंग का प्रॉब्लम आ रहा है, कोल्ड स्टार्टिंग का दिक्कत दे रहा है और आपका Carburetor में tuning करने का ज़रूरत है। कोई बात नहीं, Carburetor का tuning करेंगे, एक एक करके देखेंगे क्या क्या प्रॉब्लम हो सकता है। बट सबसे पहले मैं एक बात बता दूं कि अगर आपको लग रहा है कि जो प्रॉब्लम है वो Carburetor से ही आ रहा है, तो Carburetor का tuning करने से पहले और भी दो तीन काम करना पड़ता है Carburetor रिलेटेड। जैसे कि सबसे पहले तो आपका Carburetor एकदम क्लीन होना चाहिए। क्लीन मतलब Carburetor को टोटली खोल के क्लीन करना होगा। और जब आप खोल के क्लीन करेंगे तो Carburetor के अंदर एक डायाफ्राम होता है जो फट जाने का बहुत ज़्यादा चांसेस रहता है। अगर आप बहुत ज़्यादा बाइक को चला चुके हैं तो उस केस में खोलना तो ज़रूरत है ही है, क्लीन भी हो जाएगा और अंदर का जो डायाफ्राम रहता है वो भी आपका चेक हो जाएगा। तो ये सब आप अगर कर लिए हैं, आपको कॉन्फर्म है कि Carburetor आपका ओके है, तब जाके आता है Carburetor tuning का बारी। तो सबसे पहले आपके बाइक में कोल्ड स्टार्टिंग का प्रॉब्लम आ रहा है, तो मुझे एक चीज़ जानना है, आप बाइक को स्टार्ट कैसे देते हैं? स्टार्ट देने का फॉर्मूला यही है कि आप बाइक का चाबी ऑन करेंगे, फ्यूल को ऑन करेंगे और जो choke lever है choke lever को ऊपर खींचेंगे, मतलब choke lever को भी ऑन करेंगे और उसके बाद स्टार्ट देंगे। पर यहीं पे आ जाता है ट्विस्ट। किसी किसी का आदत है, जिन लोगों के पास ज़्यादातर बी एस टू या फिर बी एस थ्री का बाइक है, उन लोगों के लिए ये आदत बहुत ज़्यादा देखा जाता है। क्या करते हैं वो लोग, choke lever को ऑन नहीं करते, वो लोग जो थ्रोटल है थ्रोटल को ऐसे घुमा के रखते हैं और स्टार्ट देते हैं, चाहे वो सेल्फ स्टार्ट हो चाहे वो किक स्टार्ट हो, इस तरह से बाइक को स्टार्ट करते हैं। तो ये प्रॉपर स्टार्टिंग का प्रोसीड्योर नहीं है। बी एस टू या फिर बी एस थ्री का बाइक है तो स्टार्ट ले भी लेता है कभी कभी, क्योंकि B S two B S three का जो Carburetor है उतना फाइन ट्यून नहीं रहता है। बट बी एस फोर में जो पोल्यूशन का नॉर्म्स आया है उस हिसाब से बहुत ही स्ट्रिक्टली ट्यून किया गया है Carburetor को, जिसलिए बी एस फोर का अगर आपके पास बाइक है तो ये कंपलसरी है कि आप Carburetor का जो choke lever है उसको ऑन करके ही बाइक को स्टार्ट दे। और एक डिजायर्ड आरपीएम में पहुंचने के बाद आपका बाइक का जो आरपीएम है वो स्टेबल हो जाएगा, तब जाके आपको जो choke lever है वो डाउन करना है। कुछ कुछ बाइक में ऑटोमेटिक चोक भी आता है, तो ऑटोमेटिक चोक का बाइक का तो बात अलग है, बट अपाचे का जितना भी बाइक है इसमें कहीं पर भी ऑटोमेटिक चोक नहीं आता है। तो मेक श्योर कि आप Cold Start जब भी दे रहे choke lever को ऑन करके ही Cold Start दे। और हाँ, आपके पास अगर बी एस फोर का बाइक है और बिना choke lever ऑन किए ही आपका बाइक स्टार्ट ले रहा है, तो इसका मतलब यही है कि आपके बाइक का Carburetor का जो फ्यूल मिक्सर है वो रिच मिक्सर है, वो भी छोटा मोटा नहीं, बहुत ही हाई रिच मिक्सर है। ओके, तो अब आते हैं सेकंड सवाल पे। आप ठीक ठाक से स्टार्ट कर रहे हैं बाइक को, मतलब choke lever ऑन करके स्टार्ट कर रहे हैं और आपका बाइक स्टार्ट भी हो रहा है, मतलब ढंग से जैसा स्टार्ट होना है वैसा स्टार्ट हो रहा है। आरपीएम ऊपर आने के बाद आप choke lever को डाउन कर रहे हैं और उसके बाद आता है प्रॉब्लम।
choke lever जब भी आप डाउन कर रहे हैं आपका इंजन बंद पड़ रहा है, या फिर ऐसा कि कभी-कभी होता है कि आप बाइक को चला रहे हैं और ट्रैफिक में जब आप रुके हैं, बाइक को आइडियल पे छोड़ दिए, मतलब आप क्लच पकड़ के ऐसे छोड़ दिए बाइक को और आपका इंजन बंद पड़ रहा है। इंजन को चालू रखने के लिए बार बार आपको थ्रोटल को हल्का हल्का मूवमेंट करना पड़ रहा है। तो मैं बता दूं कि उस केस में आपको Carburetor का tuning का कोई ज़रूरत नहीं है। जस्ट फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कुछ ऐसा सिचुएशन अपने बाइक में करके रखा हूँ। तो जैसे मैं जिस सिचुएशन का बात कर रहा था, आपने बाइक को तो स्टार्ट दे दिया इस तरह से, बट जब भी आप रेस को छोड़ दे रहे हैं, मतलब थ्रोटल को छोड़ दे रहे हैं, आरपीएम बहुत ही ज़्यादा ऐसे लो हो रहा है, या फिर अभी जब आरपीएम देने जा रहा है तो इस तरह से आपका बाइक बंद पड़ रहा है, मतलब आपका जो आइडियल आरपीएम है बहुत ही ज़्यादा लो है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आइडियल आरपीएम बहुत ही लो है, 1000 से भी नीचे है और फ्लक्चुएट कर रहा है। तो ऐसा अगर लो आरपीएम रहेगा, मतलब आइडियल आरपीएम ज़्यादा लो रहेगा, उस सिचुएशन में आप अगर थोड़ा सा भी थ्रोटल देने का कोशिश करेंगे तो आपका इंजन बंद हो जाएगा। तो इस प्रॉब्लम के लिए आपको Carburetor में tuning का कोई ज़रूरत नहीं पड़ता है। आपको जो करना पड़ेगा वो है थ्रोटल स्क्रू का एडजस्टमेंट। यहाँ पे है Carburetor ये वाला, और इसके नीचे जो ये आप स्क्रू देख पा रहे हैं इसको कहा जाता है थ्रोटल स्क्रू। तो बेसिकली क्या होता है, आप जब यहाँ पे थ्रोटल को ऐसे घुमाते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे इस तरह से यहाँ पे बटरफ्लाई वाल्व ओपन और क्लोज होता है। तो क्या होता है, जो नीचे ये जो स्क्रू लगा है ये स्टॉपर का काम करता है। आप ध्यान से देखेंगे, ये मैं एक्सीलरेटर को छोड़ दिया तो ये स्क्रू में आके वहाँ पे स्टॉप कर दिया। तो आपको क्या करना है, स्क्रू को घुमाना है। स्क्रू को टाइट और लूज करने का जैसा बेसिक रूल्स होता है, आप क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो टाइट होगा, एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो लूज होगा। स्क्रू यहाँ पे इन्वर्टेड लगा है तो आपको उस हिसाब से घुमाना पड़ेगा। मुद्दा बात यह है कि आपको स्क्रू को टाइट करना पड़ेगा, तब आपका जो एक्सेलरेशन है, बटरफ्लाई वाल्व का ओपनिंग है, वो थोड़ा बढ़ जाएगा। तो यहाँ से आपको उसका एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। तो मैं क्या करूँगा, स्क्रू को मैं टाइट करूँगा ताकि ये थोड़ा ऊपर की तरफ पुश करे। मेक श्योर इंजन जब गर्म हो तभी आपको ये सब काम करना है। और स्क्रू को घुमाने के टाइम अगर आपका हाथ जल जाए तो उसमें मेरा कोई जिम्मेदारी नहीं है। अभी मैं थ्रोटल स्क्रू को घुमाऊंगा, मतलब थोड़ा सा इंक्रीज करूंगा, और आप यहाँ से देख पाएंगे कि आरपीएम धीरे-धीरे बढ़ रहा है। ये मैं थ्रोटल स्क्रू को घुमा रहा हूँ, आरपीएम अभी 1100-1200 के आसपास है। और आपको जितना रखना है नॉर्मल आइडियल आपको जितना चाहिए, आप धीरे-धीरे घुमा घुमा कर देखिए। जब आपका आइडियल आरपीएम उस पोजीशन पे पहुंच जाए तो बस छोड़ देना है। तो जैसे आपने देखा, मैं आइडियल आरपीएम मेरा बाइक में 2000 के आसपास रखा हूँ, 2000 से थोड़ा कम है, 1800 के आसपास में रखा हूँ, क्योंकि मैं रहता हूँ बाहर में, यहाँ पे टेम्परेचर भी लो है और अल्टीट्यूड भी ज़्यादा है, तो इसलिए मेरा जो आइडियल आरपीएम है मैं थोड़ा उसको ज़्यादा करके रखता हूँ। अगर आप अगर प्लेन साइड में रहते हैं तो आप इस आइडियल आरपीएम को 1200 से 1500 के आसपास रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आएगा। बट पॉइंट यही था कि आपके बाइक में अगर ऐसा प्रॉब्लम आ रहा था तो वो काम थ्रोटल स्क्रू से होता है, इसमें Carburetor को tuning का कोई ज़रूरत नहीं पड़ता है। तो बेसिकली आप जब गैरेज में आके बोलते हैं कि आपका बाइक का रेस घट गया है और रेस को थोड़ा बढ़ा दीजिए, तो गैरेज वाला वही काम करता है, जो थ्रोटल स्क्रू है उसको ही थोड़ा घुमा के देता है, मतलब थोड़ा बढ़ा देता है और आपका जो आइडियल आरपीएम है वो बढ़ जाता है। तो आपका अभी यही क्वेश्चन रहेगा कि थ्रोटल स्क्रू से अगर आइडियल आरपीएम बढ़ाया जाता है, घटाया जाता है, तो Carburetor में जो आइडियल स्क्रू दिया गया है उसका क्या काम है, तो बताते हैं अभी। तो देखिए, आपके इंजन में अगर Cold स्टार्टिंग का प्रॉब्लम आ रहा है, स्टार्टिंग का प्रॉब्लम आ रहा है, तो इसके पीछे ढेरों सारा रीजन हो सकता है। हो सकता है आपका जो स्टार्टर मोटर है वो खराब है, हो सकता है आपका बैटरी बहुत ज़्यादा ड्रेन हो चुका है, हो सकता है इंजन में कंप्रेशन का प्रॉब्लम आ रहा है, हो सकता है एयर लीकेज का प्रॉब्लम आ रहा है, हो सकता है टैपेट क्लियरेंस का प्रॉब्लम है, ऐसा ढेरों सारा रीजन हो सकता है। तो मैं इतना सारा पॉइंट आपको इसलिए बता रहा हूँ कि आप सीधा आके Carburetor पे उंगली टांगेंगे तो ये गलत बात है। यहाँ पे विक्टिम बहुत सारा है, आपको सबसे पहले यही पहचानना है कि गुनहगार कौन है। सो आई होप मैं जितना सारा पॉइंट आपको बताया सब पॉइंट को आप चेक कर चुके हैं और फाइनली आपको पता लग गया है कि Carburetor में ही प्रॉब्लम है। तो इस चीज़ को कंसिडर करके हम लोग अभी आगे बढ़ेंगे कि बाकी सब सिनारियो, बाकी जितना भी पॉइंट है सब सही है, बस Carburetor में हमारा प्रॉब्लम है। तो आप देखिए, tuning के बारे में बात करते हैं सीधा। Carburetor tuning करने से पहले दो चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि Carburetor tuning करने से पहले Carburetor आपका क्लीन होना चाहिए। मैं पहले ही बताया, अंदर का डायफ्राम कभी कभी फट जाता है, उसको चेक करना जरूरी है। जो पायलट जेट होता है, मेन जेट होता है, ये सब बराबर काम कर रहा है कि नहीं वो भी चेक करना है। Carburetor प्रॉपर क्लीन होना चाहिए। Carburetor अगर 100% ओके है तभी आके आप tuning कर सकते हैं, वरना tuning करके कुछ फायदा नहीं होगा। और दूसरा चीज़, आप अगर मैनुअल देखेंगे तो मैनुअल में शायद लिखा हुआ आपको मिलेगा कि tuning स्क्रू जो होता है उसको टू एंड हाफ टर्म घुमाइए, इतना घुमाइए उतना घुमाइए, जितना भी है वो सब भूल जाइए, क्योंकि वो सब जो नया बाइक का कंडीशन जब रहता है तभी काम पे आता है। बाइक जब पचास साठ हज़ार किलोमीटर चल चुका होता है, पाँच छः साल पुराना हो चुका होता है, वो सब फार्मूला कुछ काम नहीं करता है। ये एकदम प्रैक्टिकल चीज़ है। बाइक पुराना है तो जितना भी थियोरेटिकल है, मतलब मैनुअल में जो लिखा है भूल जाइए, प्रैक्टिकली आप जानिए, प्रैक्टिकली समझिए कि क्या करना चाहिए, क्या करने से क्या हो रहा है। तो ये रहा हमारा एयर फिल्टर। एयर फिल्टर के थ्रू एयर कुछ पास होता है यहाँ से और Carburetor के अंदर जाता है और Carburetor में देन इंटेक मैनिफोल्ड के थ्रू इंजन के अंदर फिट होता है। तो यहाँ पे जो आप स्क्रू देख रहे हैं जो इंटेक मैनिफोल्ड के साइड में है, इसी को कहा जाता है आइडियल आरपीएम का स्क्रू या फिर tuning स्क्रू। अच्छा, ये स्क्रू किस तरफ है?
इनटेक मैनिफोल्ड के साइड पे है। तो इसका मतलब यही है, ये जो स्क्रू है ये फ्यूल को कंट्रोल करते हैं। सेम यही स्क्रू अगर इस साइड में रहता, मतलब एयर फिल्टर के साइड में रहता, तो उस केस में क्या होगा, वो जो स्क्रू है वो एयर को कंट्रोल करेगा। अब यहाँ पे आता है एक डिफरेंस, यहाँ पे अगर स्क्रू को मैं टाइट करूँगा तो मेरा जो फ्यूल का फ्लो है वो घट जाएगा, हेंस मेरा जो मिक्सर है वो लीन हो जाएगा। सेम चीज़ में अगर इस साइड में करूँ, मतलब अगर स्क्रू मेरा इस साइड में होता और मैं इसको क्लोज कर देता तो मेरा क्या होता, एयर का फ्लो घट जाता और हेंस जो मेरा मिक्सचर है वो रिच हो जाता। तो आप समझ सकते हैं काम सेम करेंगे, स्क्रू का जो पोजीशन है उसमें ही जो चीज़ है, रिजल्ट है, टोटल ऑपोजिट हो जाता है। यहाँ पे स्क्रू में अगर टाइट करूँगा तो मेरा मिक्सचर लीन हो जाएगा, इस साइड में स्क्रू रहेगा उसको मैं टाइट करूँगा तो मिक्सचर मेरा रिच हो जाएगा, और स्क्रू को लूज करेंगे तो ठीक इसका उल्टा होगा। तो tuning किस लिए किया जाता है, यहाँ पे आप ध्यान से देखेंगे तो जो मेरा आइडियल आरपीएम है फ्लक्चुएट कर रहा है, स्टेबल नहीं है। तो बेसिकली tuning इसीलिए किया जाता है जो हमारा आइडियल आरपीएम है बाइक का उसको स्टेबलाइज किया जाए। मतलब जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे फ्लक्चुएट हो रहा है, कभी कम कभी ज़्यादा। तो बेसिकली tuning स्क्रू का यही काम है, जो हमारा आइडियल आरपीएम है उसको स्टेबल करना, ऐसे फ्लक्चुएट ना करे। ओके, तो अब बारी आता है tuning का। तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले ये जो tuning का स्क्रू है इसको मैं टोटल क्लोज कर दूंगा। ओके, इसको ज़्यादा जोर से मत घुमाने का कोशिश मत करिए, बहुत ही एक पतला नीप होता है, मतलब टिप होता है स्क्रू का, वो अगर टूट जाएगा तो टोटल कचरा हो जाएगा। तो मैं इसको क्या किया, टोटली क्लोज कर दिया हूँ और इससे ज़्यादा क्लोज नहीं होगा। अभी मैं अगर स्टार्ट देने का कोशिश करूँगा, स्टार्ट नहीं होगा। इसके लिए क्या करना होगा, मैं अगर यहाँ से choke lever को ऑन कर दूँ और अभी स्टार्ट करने का कोशिश करूँ तो इंजन मेरा अभी चल रहा है। इंजन चल रहा था इसलिए क्योंकि जो हमारा फ्यूल है, फ्यूल choke lever के थ्रू इंजन के अंदर फीड हो रहा था, तो इसलिए इंजन स्टार्ट हो गया था। जब ही मैं choke lever को ऑफ कर दिया उसके बाद ही इंजन हमारा तुरंत कट ऑफ हो गया, इसलिए क्योंकि जो हमारा आइडियल स्क्रू है इसको मैं टोटली क्लोज कर दिया हूँ। तो अभी अगर मैं थ्रॉटल को बढ़ा दूँ, जैसे मैं अगर थ्रॉटल को कुछ इस तरह से ओपन कर दूँ और मैं स्टार्ट करने का कोशिश करूँ, स्टार्ट हो जाएगा। क्यों होगा? क्योंकि थ्रॉटल मेरा टोटल ओपन है, तो इंजन को स्टार्ट करने के लिए जितना फ्यूल मतलब एयर फ्यूल मिक्सर अंदर जाना चाहिए वो अंदर जा पा रहा है, तो इसलिए इंजन स्टार्ट हो गया। और जब भी मैं थ्रॉटल को छोड़ दिया इंजन मेरा फिर से बंद हो गया। रीज़न सेम वही है, इंजन को स्टार्ट रखने के लिए जो मिनिमम फ्यूल का सप्लाई आइडियल जेट के थ्रू इंजन के अंदर फीड होता है वही मैं यहाँ से बंद कर दिया हूँ। तो अभी मेरा जो मिक्सर है लीन, लीन तो छोड़िए अभी कुछ भी नहीं है, मतलब फ्यूल अंदर जा ही नहीं रहा है। तो अभी मैं इसको थोड़ा सा ओपन कर दूंगा।
कितना ओपन करना है ऐसे अंदाजा लगा के पूरा एक राउंड मारिए ना, बाद में देखते हैं क्या होगा कि नहीं। अभी टोटल मैं एक राउंड खोल दिया, अभी इंजन को स्टार्ट करते हैं। तो अभी मैं अगर इंजन को स्टार्ट करूं तो आरपीएम आ रहा है मेरा बारह तेरह, बारह सौ तेरह सौ के आसपास, बट मेरा आरपीएम फ्लक्चुएट कर रहा है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, सबसे पहले मैं आरपीएम को सेट किया था 1800 2000 के आसपास, तो नॉर्मल जो सेट किया था उससे आरपीएम थोड़ा लो है। इसका मतलब यही है कि इंजन में जो एयर फ्यूल का मिक्सचर है वो थोड़ा कम फीड हो रहा है। मैं कुछ देर पहले ही मेरा जो आइडियल आरपीएम है उसको 1800 के आसपास सेट किया था, बट यहाँ पे 1300 या फिर 1400 के आसपास मेरा आइडियल आरपीएम शो कर रहा है। तो इसका मतलब यही है कि मेरा जो फ्यूल मिक्सचर है वो अभी भी लीन है। तो अगर मैं इसको इंक्रीज करूँगा तो ऑटोमेटिक मेरा जो आइडियल आरपीएम है वो भी थोड़ा बढ़ जाएगा, क्योंकि अगर ज़्यादा फ्यूल जाएगा तो आरपीएम थोड़ा तो बढ़ना बनता है। और मैं जो 1800 पे सेट किया था उस माइलस्टोन में भी मैं पहुंच जाऊंगा और जो फ्लक्चुएशन आ रहा था वो फ्लक्चुएशन भी बंद हो जाएगा। इंजन का साउंड को आपको बहुत अच्छी तरह से ध्यान देना है। ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट के बाद अगर मैं इसको ओपन कर रहा हूँ तो इंजन का आरपीएम जैसे रहता है वैसे ही रह रहा है, मतलब मुझे इंजन से एक स्टेबल आरपीएम मिल रहा है। इससे मैं अगर क्लोज कर रहा हूँ तो आरपीएम में थोड़ा डिक्रीजमेंट मुझे देखने को मिल रहा है, बट इससे ज़्यादा अगर मैं ओपन कर रहा हूँ तो इंजन का जो आरपीएम है वो इंक्रीज नहीं हो रहा है, मतलब एक स्टेबल पोजीशन में आ चुका है। तो यही है एक्चुअल पोजीशन जहाँ पे आपका tuning स्क्रू रहना चाहिए। और इस सिचुएशन में मैं आपको अगर दिखाऊंगा तो जिस पोजीशन पे मैं अपना पहले आरपीएम सेट किया था एग्जैक्ट उसी पोजीशन पे आ गया है, 2000 से थोड़ा कम, 1800 से 1900 के आसपास। ओके, तो सबसे पहले मैं यही बताना चाहूँगा कि डरिए मत। मुझे पता है आप यूट्यूब में अदर वीडियोस को देख के बहुत ज़्यादा डरे हुए हैं। 360 डिग्री घुमाना है, 180 डिग्री घुमाना है, भाई वो सब डिग्री फिग्री छोड़ो, कान है ना, कान लगाओ, यहाँ पे घुमाना है और आपको इंजन का आवाज़ सुनना है। एक्सपीरियंस यहाँ पे काम पे आएगा। आप अगर फर्स्ट टाइम कर रहे हैं तो फर्स्ट टाइम में कभी होने वाला नहीं है, इसका भी मैं गारंटी दे रहा हूँ। बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करने का ज़रूरत पड़ता है, आपको समझना पड़ेगा कि इंजन का आरपीएम कहाँ पे स्टेबल हो रहा है। ऐसा भी नहीं कि यहाँ पे जो आपको दिखाता है डिस्प्ले में आरपीएम एकदम एग्जैक्ट दिखा रहा है। अगर कांटा वाला सिस्टम रहता तब भी हम लोगों को पता चलता कि आरपीएम स्टेबल है, क्योंकि ये डिजिटल मीटर है। एक एक जो हमारा वहाँ पे दाग आता है उसका वैल्यू मान लीजिए कम से कम सौ डेढ़ सौ ऐसा रेंज होता है एक दाग का। तो सौ डेढ़ सौ का से अगर कम अगर फ्लक्चुएशन रहेगा आरपीएम में तो आपको यहाँ पे दाग दिखेगा ही नहीं।
बट आपका जो फ्लक्चुएशन है सौ के आसपास, मतलब सौ आरपीएम के आसपास फ्लक्चुएशन इंजन में हो रहा है, वो आपको कभी डिस्प्ले देख के पता नहीं लगेगा, वो आपको इंजन का आवाज़ सुन के ही पता लगाना पड़ेगा। हमेशा आपका बाइक का इंजन जब हॉट रहेगा, हीट अप रहेगा, तभी आप ये काम करिए। हीट करने का मतलब ये है कि ऐसा नहीं कि आप आइडियल पे छोड़ देंगे, Cold Start देने के बाद 10 मिनट के लिए आइडियल कर, कर के रख देंगे और आप बोलेंगे इंजन हीट हो गया है। ऐसा इंजन का हीटिंग होता नहीं है। हीटिंग का मतलब है प्रॉपर आप आधा घंटे एक घंटा बाइक को राइड करके आइए, तब जाके इंजन प्रॉपर हीटिंग होता है। वरना आइडियल में 10 मिनट छोड़ के tuning करेंगे तो क्या होगा, जब आप बाद में बाइक को राइड करेंगे आपका जो आइडियल आरपीएम है ऑटोमेटिक इंक्रीज हो जाएगा। तो आपने tuning प्रॉपरली कर दिया है और आप सेटिस्फाइड हैं कि मेरा इंजन जो है एक स्टेबल आरपीएम पे है, आपको फ्लक्चुएशन ना डिजिटल मीटर पे दिख रहा है, फ्लक्चुएशन ना आपको इंजन पे सुनाई दे रहा है, मतलब एवरीथिंग इज ओके. बट उसके बाद भी आपको ये चीज़ का भी ध्यान रखना है कि हो सकता है सपोज आपका जो मिक्सर है वो रीच हो चुका है, मिक्सर अगर लीन होगा तो उसके जो साइड इफेक्ट होता है वो जल्दी पकड़ में आ जाता है। बट अगर आपका मिक्सर रीच हो जाता है तो रीच में उतना आसानी से ये सब चीज़ें, मतलब रिच मिक्सर पता नहीं चलता है। तो आपको कुछ कुछ चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा कि जो हमारा स्पार्क प्लग है डेढ़ सौ या फिर 200 किलोमीटर के बाद स्पार्क प्लग खोल के एक बार चेक करिए, उसमें अगर बहुत ज़्यादा कार्बन डिपॉजिट होगा तो आपको पता चल जाएगा कि आपका जो मिक्सर है वो रिच है। तो बस मुझे इतना ही बताना था Carburetor tuning के बारे में। होपफुली आपके अंदर जो डर था Carburetor tuning को लेके, वो डर को मैं ख़त्म कर चुका हूँ। और डर अगर ख़त्म हो गया है तो Carburetor tuning आप अपने आप खुद कर लेंगे, इतना तो कॉन्फिडेंट मुझे आप पे है। और हाँ, एक और बात, Carburetor अगर आप क्लीनिंग कर रहे हैं तो Carburetor के अंदर जो रहता है एक diaphragm, main jet, pilot jet, float pin, ये सब का एक अलग से मेंटेनेंस का टूल किट आता है, जिसमें ये सब छोटा मोटा जो टूल्स है, सॉरी छोटा मोटा जो पार्ट्स है ये अवेलेबल रहता है। तो उसका जो पार्ट नंबर है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, आप उसको परचेस करके ठीक कर सकते हैं। और इसके रिलेटेड मैं जो बताना चाहता हूँ, सर्विस सेंटर में क्या होगा, ऐसा जो पार्ट है आपको कभी मिलेगा ही नहीं, क्योंकि सर्विस सेंटर वालों के लिए ये सब काम करना बहुत ज़्यादा झमेले का काम है। कुछ प्रॉब्लम आता है तो वो लोग बोलेगा कि डायरेक्ट Carburetor चेंज कर दो, इसमें कंपनी का भी फायदा है, आपका पॉकेट कटेगा और उन लोगों का भी उतना ज़्यादा काम नहीं करना पड़ेगा। तो पार्ट नंबर अगर आपको पता रहेगा तो आप सीधा जाकर बोल सकते हैं मुझे ये पार्ट नंबर चाहिए, और नहीं है तो आप ऑर्डर दे के लाइए। और ये काम आपको खुद से ही करना पड़ेगा, वो लोग कभी आपको मदद नहीं करेगा। वो लोग सीधा बोलेगा ये पार्ट नहीं है, ये ऐसा नहीं होता है, ये सब मिलता नहीं है, ये सब आपको उल्टा सीधा ही बोल सकता है। तो ये सब बातों का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान भी रखना है। और टीवीएस customer care का जो मेल आईडी है वो भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ। अगर सर्विस सेंटर में कुछ भी होता है तो आप सीधा इस मेल पे अपना कॉम्प्लेन ठोक सकते हैं, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। तो यही एक चीज़ जो मुझे आपको बताना था, ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि बहुत आदमी को पता ही नहीं होता है कि जो Carburetor के अंदर वो छोटा मोटा पार्ट है उसका भी एक चेंज पार्ट आता है अलग से। सो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस पार्ट नंबर को जरूर चेकआउट करिए। कमेंट बॉक्स में आपका जो फीडबैक है वो जरूर शेयर करिए मेरे साथ। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड।